શિક્ષણ સહકાર સમર્પણ હો ધ્યેય બાળકનું ઘડતર.
આપના બાળકનું આપનું ધામ.
કેળવણીની સુવિધા તમામ.
Maharshi Gurukul, Maharshi Gurukul, Maharshi Gurukul, Maharshi Gurukul, Maharshi Gurukul.
કેમ છો વિદ્યાર્થી મિત્રો, મજામાં હશો? आज फिर से एक बार हम हिंदी विषय के साथ इकाई नंबर 3 अंतरिक्ष परी सुनीता विलियम्स के बारे में हमने कल जाना था। हमने कल जाना था कि अंतरिक्ष परी सुनीता विलियम्स का जन्म कहाँ हुआ था, नारी शक्ति क्या है, इसके बारे में हमने जाना था। और नारी जो है वो क्या क्या कर सकती है, स्त्री आखिर नारी जो परंपराओं की बेड़ियों से जकड़ी हुई थी उसको तोड़कर आगे निकल चुकी है। सुनीता विलियम्स जो अहमदाबाद हवाई अड्डे पर उतरी थी उसके बारे में हमने जाना था और वहां कैसे उतरना थी, आवेश भरा हुआ था, इसके बारे में भी हमने जाना था। तो उसमें था हमारे गुजरात का गौरव और भारत की शान और पूरे विश्व की बेटी सुनीता विलियम्स आई हुई थी। उस वक्त मानो कि अंतरिक्ष यान ही हवाई अड्डे पर उतर आया हो, ऐसा हमें लग रहा था। और फिर हमारी पहली अंतरिक्ष यात्री यानी कि कल्पना चावला के बारे में भी हमने जाना था। वो जब बुलंदियों की ऊंचाई को छूकर वापिस आ रही थी अपनी सफलताओं को, तब एक विमान दुर्घटना के अंदर वो हमारी सिर्फ कल्पना बनकर रह गई थी। और हमारा प्रथम भारतीय पुरुष जो अंतरिक्ष यात्री है उसका नाम है राकेश शर्मा, महिला के अंदर कल्पना चावला, इसके बारे में हमने जाना था। और फिर हमने यह भी देखा था कि आखिर गुजरात के साथ सुनीता विलियम्स का मूल क्यों जुड़ा हुआ है, क्योंकि सुनीता विलियम्स के पिता दीपक पंड्या जो कि मेहसाणा जिले के झुलासन गांव में उनका जन्म हुआ। शिक्षा दीक्षा उन्होंने अहमदाबाद से हासिल की और फिर उच्च शिक्षा भी प्राप्त की और डॉक्टरी करी। और 1960 के अंदर वो सब यहां से समेटकर सदा के लिए, हमेशा के लिए अमेरिका चले गए। अमेरिका के यहाँ एक मैसाचुसेट्स के अंदर कालमाउथ शहर में प्रसिद्ध न्यूरोसर्जन के रूप में उन्होंने कार्य किया हुआ है। और उस बाई नाम के युगोस्लावियन जो स्त्री थी उसके साथ उन्होंने ब्याह किया। उनके 3 बच्चे, जय दीना और सुनीता, सबसे छोटी सुनीता वो सबसे तेज, उनका जन्म 19 सितंबर 1965 के अंदर हुआ था, ओहियो शहर के अंदर। तो ये जानने वाली बात है विद्यार्थी मित्रों, उसके अंदर साहसिक वृत्तियां भरी हुई थी, जैसे कि घुड़सवारी, स्नोबोर्डिंग, घुड़दौड़, धनुर्विद्या, स्विमिंग, बाइकिंग, साहस भरे कारनामे करने में बचपन से ही सुनीता विलियम्स को बड़ी ही दिलचस्पी थी। और इसी दिलचस्पी के कारण सुनीता विलियम्स साहस भरे जो कारनामे थे उसमें उभर कर बाहर आई और सबकी चहेती, जितने भी शिक्षक थे उन सबकी चहेती सुनीता विलियम्स की। और सुनीता विलियम्स जब 6 साल की नन्ही उम्र थी उसकी, तब नील आर्मस्ट्रॉन्ग नाम के एक अंतरिक्ष यात्री को चंद्र के ऊपर उतरते हुए देखा था उन्होंने। तब से अपना मन बना लिया था कि मैं भी एक अंतरिक्ष यात्री बनूंगी और अपने दिवा स्वप्न और कल्पना चावला के ध्येय को लेकर आगे बढ़ी और हिम्मत नहीं हारी और सफलता के शिखर नित नए आयाम प्राप्त करती रही। पायलट के रूप में प्रशिक्षण लिया, फिर कमीशन अधिकारी के रूप में उनको बेसिक डिमांडिंग ऑफिसर के रूप में पद मिला। पायलट के कोर्स के लिए पसंद किया गया, उसके अंदर प्रशिक्षण हासिल किया और उसी पायलट बनने की जो सिद्धि थी उसको अपना प्रथम कदम माना। और फिर 1998 में अंतरिक्ष यात्री के लिए वो चुनी गई, पसंद की गई। कार्यक्रम के अंदर द्वितीय प्रयास में उनको सफलता मिली और दुनिया में हजारों वैज्ञानिक है, पायलट है, पर अंतरिक्ष यात्री केवल 100 है। यहां तक हमने देखा था। अब यहां से आगे तो सुनीता ने अपने एक खास मित्र, सुनीता विलियम्स ने अपने खास मित्र और सह अध्यायी माइकल विलियम्स से शादी कर ली। यानी कि उनके सहपाठी, सह अध्यायी यानी कि सहपाठी, खास मित्र यानी कि फ्रेंड, सह अध्यायी, सहाध्यायी, सहाध्यायी। तो उसके जो सह अध्यायी थे यानी कि सहपाठी, साथ अभ्यास करने वाला। तो जो साथ अभ्यास करने वाला था उसका सहपाठी यानी कि जिसका नाम था माइकल विलियम्स, माइकल विलियम्स ने के साथ शादी कर ली। माइकल विलियम्स नाम के लड़के के साथ सुनीता विलियम्स ने शादी कर ली, इसीलिए सुनीता विलियम्स जो है वो उनका पूरा नाम है। हालांकि पहले वो पंड्या थी, अब वो बन गई है विलियम्स, क्योंकि माइकल विलियम्स नाम के लड़के के साथ शादी करने के बाद वो विलियम्स के नाम से जानी जाती है। अब सुनीता पंड्या से, ये पहले क्या थी? सुनीता पंड्या, ये थी पंड्या, अब बन गई है विलियम्स। पहले क्या थी? सुनीता पंड्या, अब बन गई है सुनीता विलियम्स। क्यों बनी? माइकल विलियम्स नाम के लड़के के साथ शादी करने के बाद माइकल विलियम्स ने सुनीता की सिद्धि में साथ दिया। अब उसकी जो सिद्धियां थी यानी कि सफलता है, उसके अंदर जो माइकल विलियम्स है उन्होंने साथ निभाया, पूरी तरीके से उनका साथ दिया। और फिर सुनीता को अंतरिक्ष परी बनने में कल्पना चावला ने ही प्रेरणा स्रोत का काम किया था, यानी कि जिससे हमें प्रेरणा देने वाला, यानी कि प्रेरणा स्रोत, इसका शब्द पहले हम समझ लें, प्रेरणा स्रोत, प्रेरणा देने वाला। सुनीता विलियम्स को प्रेरणा कहां से मिली थी? कल्पना चावला से सुनीता विलियम्स को प्रेरणा मिली थी। तो उससे प्रेरणा लेकर उसके साथ काम किया सुनीता विलियम्स के साथ। पिछले 8 वर्ष में अंतरिक्ष यात्रा पर जाने वाली भारतीय मूल की दूसरी महिला और सकुशल वापसी के लिए लोगों ने राहत की सांस ली। तो सुनीता विलियम्स हमारी दूसरी महिला है जो अंतरिक्ष में जाने वाली है और जाकर सुकुशल वापिस आ गई। हाँ, सुनीता विलियम्स अंतरिक्ष यात्रा करके सकुशल यानी कि अच्छे से वो वापिस आ गई। हाँ, उसकी ऊंचाइयों को छूकर।
अपनी वापसी के समय उन्होंने कहा था कि नासा के अभियान में कल्पना के साथ काम करना बेहद सुखद अनुभव था। यानी कि आनंदमय अनुभव अगर मुझे किसी के साथ मिला हो तो वो थी कल्पना चावला। कल्पना चावला के साथ मैंने काम किया है इस अभियान के अंदर, हाँ, और इसीलिए मुझे उसके साथ काम करना बहुत अच्छा लगता है। बेहद यानी कि अत्यंत अच्छा लगता है, बेहद यानी कि अत्यंत। मुझे उसके साथ काम करना अत्यंत अच्छा लगता है। किसके साथ? कल्पना चावला के साथ। इस अभ्यास के अंदर, इस अभियान के अंदर जब वो जुड़ी थी तब से हम दोनों की रुचि काफी अलग थी, लेकिन भारतीय होना एक सूत्रता में पिरो कर रखता था। तो देखा, भारतीय होना एक गर्व की बात है। रुचि भले ही अलग अलग हो, उसकी प्रकृति, हाँ, रुचि यानी कि दिलचस्पी, रुचि यानी कि दिलचस्पी, चस्पी, उनकी दिलचस्पी, उनकी रुचियां दोनों की अलग अलग भले ही थी, कल्पना चावला की और सुनीता विलियम्स की, लेकिन वो दोनों क्या थी? भारतीय थी। ये उन्हें एक सूत्रता में, एक बंधन में पिरो कर रखता था। दोनों को भारतीय संगीत से बेहद यानी कि अत्यंत लगाव था। किसको? सुनीता विलियम्स और कल्पना चावला को भारतीय संगीत से बेहद अत्यंत लगाव था। कल्पना ने मुझे काफी कुछ सिखाया था, यानी कि कल्पना चावला ने सुनीता विलियम्स को अंतरिक्ष के दौरान प्रशिक्षण के कारण उसको काफी कुछ सिखाया हुआ था। तो अब आइए देखते हैं कि सुनीता विलियम्स को अंतरिक्ष यात्रा में कैसा अनुभव हुआ, उसके बारे में बताया गया है। तो आइए पढ़ते हैं। जून 1998 में सुनीता को नासा के लिए चयनित किया गया। हाँ, कब? जून 1998 में। जून 1998 में नासा के अंदर, कहा? नासा के अंदर सुनीता को अंतरिक्ष यात्री के रूप में, अंतरिक्ष यात्री के रूप में चुना गया, पसंद किया गया। जून 1998 में सुनीता विलियम्स को नासा के अंदर अंतरिक्ष यात्री के रूप में चुना गया। अभी चुना हुआ है, जाना अभी बाकी है। 8 अगस्त 1998 में उन्होंने नासा में प्रशिक्षण प्रारंभ किया। अब शिक्षा कब शुरू की, इसके लिए पहले पसंद किया गया है, अब उसके लिए उनकी शिक्षा का प्रारंभ होता है 8 अगस्त 8 अगस्त 8वें महीने के अंदर अगस्त 1998 में उनका प्रशिक्षण नासा के अंदर, नासा में प्रशिक्षण शुरू हुआ। क्या शुरू हुआ? प्रशिक्षण। 8 अगस्त 1998 के अंदर नासा के अंदर उनका प्रशिक्षण कार्य हुआ। जून में उनका चुनाव हुआ, यानी कि चुना गया, उनको पसंद किया गया। हाँ, पसंद किया गया नासा के अंदर कब? जून 1998 में। अगस्त महीने में 1998 अगस्त महीने में 2 महीने के बाद उसका प्रशिक्षण कार्य शुरू हुआ। और फिर आगे कड़े प्रशिक्षण के बाद सुनीता खुद अंतरिक्ष यात्री के लिए तैयार हो गई। सुनीता बताती है अंतरिक्ष स्पेस स्टेशन में जिंदगी आसान नहीं है। अब देखो उनकी प्रशिक्षण कार्य जो है नासा के अंदर पूर्ण होता है, वो अंतरिक्ष यात्री और अंतरिक्ष में जाने के लिए तैयार है। लेकिन सुनीता हमें बताती है कि एक अंतरिक्ष यात्री के लिए उनका स्पेस स्टेशन के अंदर यानी कि स्पेस के अंदर उनका जीवन कैसा होता है, उनका जीवन किस तरह से वो बिताते हैं, उसके बारे में हमें सुनीता यहाँ बताती है। तो आइए सुनते हैं किस तरह खाने से लेकर नहाने तक की यहाँ सब कुछ कठिन होता है। तो कल हमने वीडियो भी देखा था पहले लेक्चर के अंदर कि अंतरिक्ष के अंदर रहने वाले, स्पेस के अंदर रहने वाले अंतरिक्ष यात्री, उनका जीवन कैसा होता है। आखिर उनका जीवन खाने से लेकर पीने तक बहुत कठिन होता है, यानी कि मुश्किल भरा होता है। हाँ, उसमें मुश्किलें पैदा होती है, हमने देखा था। तो किस किस प्रकार की मुश्किलें होती है वो देखते हैं। लेटने में मुश्किलें होती है, हमने कल देखा था किस तरह वो सोते हैं अंतरिक्ष के अंदर। बहुत दिक्कत भरी जिंदगी है, बहुत मुश्किलात भरी जिंदगी उनकी होती है। सोने में हवा, हमारा शरीर जो है वो शून्य अवकाश में जाने के बाद हवा में तैरने लगता है और हवा में सोना पड़ता है। किस प्रकार अपने आप को बांध कर रखना पड़ता है, हाँ, इसी प्रकार वो सोते हैं। सोने में कठिनाइयां होती है।
आरंभ में चलने फिरने में दिक्कत होती है, यानी कि मुश्किल, हड्डियां कमजोर हो जाती है। हमने कल देखा था वीडियो के अंदर कि हड्डियों को, मसल्स को अच्छा रखने के लिए कसरत करनी पड़ती है, साइकिलिंग करनी पड़ती है 2 घंटे हर रोज, क्योंकि हमारा शरीर जो है वो बहुत दिक्कतों का सामना करता है, कमजोर हो जाता है, हमारे अंदर की शक्तियां जो है वो छिन्न भिन्न हो जाती है, बहुत मुश्किलात होती है बच्चों इसके अंदर। इसीलिए ये बहुत कठिन काम है। दिमाग तैयार होने में समय लगता है। हर वक्त सुबह 2 घंटे एक्सरसाइज, क्योंकि तभी जाकर हमारी जो हड्डियां है और हमारी जो स्नायु है वो काम करने लगते हैं। 2 घंटे हो जाते हैं, 2 घंटे तक तो हमें कुछ सोचता ही नहीं है, दिमाग काम ही नहीं करता पहले। तो पहले उठकर पहले एक्सरसाइज, फिर दूसरे काम, क्योंकि हमारा जो ताजगी पूर्ण हमारा जो दिमाग है वो कार्यरत करने में हमें पहले समय निकल जाता है। सुनीता ने खुद को अंतरिक्ष प्रशिक्षण लेकर तैयार किया। सुनीता खुद प्रशिक्षण कार्य लिया है, शिक्षण कार्य लिया है, अंतरिक्ष यात्री के लिए उन्होंने ट्रेनिंग ली है और फिर अपने आप को तैयार किया है, बनाया है। और आगे कहते हैं, वैज्ञानिक तकनीकी से भरे व्याख्यान, रूस में रहकर अंतरिक्ष यात्री कार्यक्रम तथा उनके यान आदि के बारे में उन्होंने जानकारी प्राप्त की है। रूस में रही है, उसमें व्याख्यान सुने हैं। व्याख्यान यानी कि जो प्रवचन होते हैं वो किससे? वैज्ञानिक से भरे हुए अंतरिक्ष यात्री के प्रवचन, उनके वीडियोस देखे हैं, उनके लिए उन्होंने शिक्षण लिया है। गार्गी 1960 के अंदर जब वो अंतरिक्ष यात्री के लिए पहले गए तब उनका वीडियो मिला था गार्गी का, और उसके बाद सभी ने उस वीडियो को देखकर अपना वीडियो बनाना शुरू किया। तो यहाँ प्रशिक्षण कार्य पहले लिया सुनीता विलियम्स ने, अपने आप को तैयार किया रूस में रहकर, और अनेक गोताखोरी में अनुभव होने वाली भारहीनता से स्पेस वॉक प्रशिक्षण में सहायता प्रदान करती है। यहाँ लिखा हुआ है एक शब्द, गोताखोरी, गहरे समुद्र में डुबकी लगाना, गोताखोरी, गोताखोरी, गहरे समुद्र में डुबकी लगाना। उन्होंने गहरे समुद्र में डुबकी लगाना सीख लिया। हाँ, उसके अंदर कई घंटों तक पड़ी रहती थी। ऐसी प्रशिक्षण कार्य उन्होंने गोताखोरी का लिया हुआ है। उससे अनुभव होता है कि हमारे शरीर के अंदर भारहीनता महसूस होती है। अब देखो बच्चों, आप नदी में गए होंगे, तालाब में नहाने के लिए कई बच्चे जाते हैं और फिर क्या करते हैं, गोताखोरी करते हैं, अंदर ही अंदर बस ऊपर सो जाते हैं, दोनों हाथ फैलाकर, सांस बंद करके, रोक कर, और फिर वो तैरते रहते हैं। इसे कहते हैं गोताखोरी। तो ये गोताखोरी जो भारहीनता महसूस होती है वो हमें स्पेस वॉक करने में बहुत सहायता प्रदान करती है। उस वक्त हम अपने शरीर को हल्का महसूस करते हैं और फिर हम स्पेस वॉक कर सकते हैं, इसमें वो सहायता प्रदान करते हैं, यानी कि उसका अनुभव हमें वहां काम आता है। अंतरिक्ष यात्री के संदर्भ में बहुत सी वैज्ञानिक जानकारियां और मुश्किलों के बारे में जानना, क्या क्या बहुत सारी जानकारी हासिल की, बहुत सारे उसके वीडियो लेक्चर देखे, बहुत सारे उसके लिए नित नए मुश्किलें जो आती है उसके लिए मैंने जाना और मैंने अपने आप को तैयार किया। वे अंतरिक्ष के संभवित खतरों से खेलने के लिए संपूर्णतः क्या हो चुकी थी, तैयार हो चुकी थी। अब वो सुनीता पूरी तैयारी के लिए 9 दिन पानी में रही थी, अंदर रही थी। कितने दिन? 9 दिनों तक अपने आप को तैयार करने के लिए वो पानी के अंदर रही थी। प्रशिक्षण खत्म होने के बाद करीब 8 साल लग गए। इस प्रशिक्षण को खत्म होने के लिए 8 साल के लिए, 8 साल प्रशिक्षण खत्म होने में लगे। 8 साल बीत गए प्रशिक्षण लेने के लिए, और 8 साल के बाद अब सुनीता विलियम्स पूरी तरीके से तैयार हो चुकी है, अपने आप को तैयार कर लिया है। अब क्या है आगे की बात, डिस्कवरी अभियान फ्लोरिडा, डिस्कवरी अभियान फ्लोरिडा से केनेडी स्पेस सेंटर फ्लाइट से एक फ्लाइट इंजीनियर के तौर पर डिस्कवरी मिशन में शामिल होने के बाद 10 दिसंबर 2007 अटलांटिस अंतरिक्ष यान से सुनीता स्पेस स्टेशन पहुंची। अब उसको चुना गया पहले तो डिस्कवरी अभियान फ्लोरिडा के अंदर उनको फ्लाइट इंजीनियर के तौर पर चुना गया और फिर इसी डिस्कवरी मिशन में वो शामिल हो गई। और इसके बाद 10 दिसंबर 2007 अटलांटिस अंतरिक्ष यात्री यान के यान से सुनीता जो है वो स्पेस स्टेशन पहुंची। यान का नाम दिया गया है कि 10 दिसंबर 2007 अटलांटिस, कौन से यान से? अटलांटिस यान से, अटलांटिस अंतरिक्ष, अटलांटिस अंतरिक्ष यान से, यान से सुनीता स्पेस स्टेशन, कहां पे? स्पेस स्टेशन, स्पेस स्टेशन पर पहुंची। कब पहुंची? 10 दिसंबर 2007 अटलांटिस यान से वो सुनीता विलियम्स स्पेस स्टेशन तक पहुंचती है। आगे क्या होता है? 17 दिसंबर को अंतरिक्ष में चहल कदमी की, चहल कदमी करना यानी कि आगे बढ़ना, हाँ, चहल कदमी यानी कि वो अपने यान को लेकर अंतरिक्ष की ओर जाने के लिए तैयार हो गई थी। अब उड़ चुका है उनका यान, अंतरिक्ष जाने के लिए अपना स्पेस वॉक है वो उड़ चुका है। पृथ्वी से 136 किलोमीटर की दूरी पर कक्षा में स्थित अंतरराष्ट्रीय अंतरिक्ष स्टेशन की गति प्रति घंटे 27,744 किलोमीटर की थी। अब पृथ्वी से कितने किलोमीटर ऊंचाई पर है? अब देखो यहां हमारी पृथ्वी है, इस पृथ्वी से 360 किलोमीटर, ये पृथ्वी से 360 किलोमीटर की दूरी में यहाँ की कक्षा के अंदर वो उसका स्पेस यान जो है वो पहुंच चुका है। 360 किलोमीटर की दूरी पर उसकी कक्षा के अंदर स्थित है। किसके अंदर? अंतरिक्ष की जो कक्षा होती है, ये बाहर का जो ये वातावरण है उसे कक्षा कहते हैं, ऊपरी वातावरण। 360 किलोमीटर तक है। और हाँ, अंतरिक्ष स्पेस स्टेशन से लेकर उसकी जो गति थी वो प्रति घंटे यानी कि एक घंटे में कितनी थी, तो प्रति घंटे वो कितनी दूरी तय करती थी, तो 27,744 की 44 किलोमीटर थी, 44 की किलोमीटर। हाँ, स्पेस स्टेशन से उनकी गतिविधि कितनी थी, ये पृथ्वी से है 360 किलोमीटर की, और अंतरिक्ष स्टेशन की गति कितनी थी, ये किसकी है, अंतरिक्ष स्टेशन। ये जो प्रति घंटे लिखी वो अंतरिक्ष स्टेशन की है, ये पृथ्वी की है। और फिर आगे चलते हैं बच्चों, यह जो हवाई अड्डा प्रतिदिन पृथ्वी के, अब ये जो गए वो हवाई अड्डा यहाँ जो स्पेस घूमेगा पृथ्वी के चारों ओर, वो 15.7 चक्कर काटता है प्रतिदिन, प्रतिदिन के यानी कि हर रोज के पृथ्वी के ये जो हवाई अड्डा है वो पृथ्वी के प्रतिदिन 15.7 चक्कर लगाता है। अब ये पृथ्वी के कितने चक्कर लगाता है, तो के 15.7 चक्कर लगाता है। अर्थात सुनीता ने पृथ्वी के 2967 चक्कर अपने अंतरिक्ष प्रवास के लिए किए। इसका मतलब है 2600, 2967, 2967 चक्कर बनाए, चक्कर काटे, इतने चक्कर काटे। इसका मतलब क्या होता है, इतने चक्कर उन्होंने पृथ्वी के लगाए, हाँ, प्रतिदिन में। फिर अंतरिक्ष प्रवास के दौरान, प्रतिदिन नहीं सॉरी, अंतरिक्ष प्रवास के दौरान 2967 चक्कर पृथ्वी के उन्होंने लगाए। आगे इस अभियान में सुनीता ने 29 घंटे और 17 मिनट तक स्पेस वॉक करके अंतरिक्ष में रिकॉर्ड बना दिया। अब सुनीता ने एक रिकॉर्ड बनाया, सुनीता ने इस अभियान में कि 29 घंटे तक वो बाहर रही, स्पेस से बाहर 29 घंटे तक, स्पेस से बाहर 29 घंटे और 17 मिनट स्पेस वॉक किया। क्या किया? तक स्पेस वॉक किया। यह पृथ्वी से ऊपर गई थी, वहां से बाहर निकली अंतरिक्ष यान में से, और 29 घंटे 17 मिनट तक वो बाहर रही और उन्होंने स्पेस वॉक किया। स्पेस वॉक यानी कि अंतरिक्ष के अंदर चलना, अंतरिक्ष जो होता है पूरा अंतरिक्ष ब्रह्मांड, उसके अंदर 29 घंटे और 17 मिनट तक उन्होंने चहल पहल की, अंदर ही अंदर, बाहर, उसके बाहर। इससे पहले अप्रैल माह के अंदर उन्होंने 4 घंटे और 24 मिनट बिताए थे। इससे पहले 4 घंटे और 24 मिनट जो हमने वो मैराथन वाली तस्वीर देखी थी, वो 4 घंटे 24 मिनट मैराथन जीतने वाली पहली अंतरिक्ष यात्री बन चुकी थी। हमने जो कल मैराथन का उसका पिक्चर देखा था, उसके अंदर 4 घंटे तक और 24 मिनट तक उन्होंने दौड़ लगाई और इस पहली मैराथन जीतने वाली अंतरिक्ष परी सुनीता विलियम्स है। अंतरिक्ष के बोस्टन मैराथन से 4.5 घंटे में 42 किलोमीटर का सफर काटने वाली भी प्रथम महिला कौन है? अंतरिक्ष यात्री सुनीता विलियम्स। जब अंतरिक्ष के बोस्टन मैराथन में चुनी गई थी, हमने कल देखा था, तो उसमें भी 4 घंटे और 42 किलोमीटर का सफर तय किया था। और अंतरिक्ष में 1928 दिन तक रहने का उनका रिकॉर्ड है, वो कल भी हमने तस्वीर के रूप में देखा था। 4 घंटे के सेनॉन लुइस नाम के एक अंतरिक्ष यात्री का रिकॉर्ड तोड़ दिया था। 128 दिन तक रही वो अंतरिक्ष के अंदर। और भी इसे 4 घंटे के जो रिकॉर्ड 4 घंटे का जो शैनन लुइस का, किसका? शैनन लुइस का रिकॉर्ड तोड़ दिया था। शैनन लुइस का रिकॉर्ड क्या किया था? तोड़ दिया था। तो यहाँ उन्होंने अपना रिकॉर्ड तोड़ा हुआ है। तो आज हमने सुनीता विलियम्स के बारे में क्या जाना, तो उसके सह अध्यायी माइकल विलियम्स के साथ उन्होंने शादी मना ली। फिर उन्होंने प्रशिक्षण के दौरान कल्पना चावला के साथ काम किया है। वो दोनों की रुचि भले अलग थी, पर भारतीय होने के कारण दोनों को एक दूसरे के साथ जुड़ी हुई रखती थी। फिर स्पेस स्टेशन के अंदर कैसी दिक्कतें आती है, कैसे कैसे उन्होंने जो यहाँ अंदर रिकॉर्ड बनाए उसके बारे में आज हमने जाना। बाकी का सुनीता विलियम्स की जो जानकारी है वो अगले क्लास के अंदर। तब तक के लिए बाय बाय।